जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी और आज हम चर्चा करने वाले हैं दस महाविद्या में छठी शक्ति के बारे में। इससे पहले हम पांच एपिसोड में पांच महाविद्याओं के बारे में हम चर्चा कर चुके हैं और ये छठी महाशक्ति यानी तारा के बारे में चर्चा करेंगे कि तारा की साधना किसको करनी चाहिए, तारा की साधना कैसे करें, इसके बारे में सरलतम विधि के बारे में चर्चा कर रहे हैं। और ये अनुभव से मैंने आ, आपको दिए क्योंकि मेरे गुरु ने और मेरे पिताजी जो भैरव सिद्ध व्यक्ति थे उन्हों उनके द्वारा मुझे सिखाया गया है, वो मैं आपको दे रहा हूँ। यानी कि आप ये आ, साधना सही से कर लेंगे तो आपको फ़ायदा होगा ही होगा। अब तारा की साधना मित्रों करी जाती है सरकारी व्यवधान में, यानी कि सरकारी अगर आपका कोई काम अटका हुआ है या गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं या सरकारी कोई व्यवधान आ रहा है तो सरकारी काम में सफलता के लिए तारा की पूजा की जाती है। या फिर विद्या में सफलता के लिए यदि आप विद्या में कोई कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं या विद्या में आप कमज़ोर हैं तो विद्या में अच्छा अंक प्राप्ति, अच्छी सफलता के लिए मेहनत आपको करनी पड़ेगी। ये ऐसा नहीं कि बिना मेहनत के मिल जाएगा, मेहनत आपको करनी पड़ेगी, लेकिन सफलता आप आप प्रयासित देखेंगे, यानी यानी जो आपने उम्मीद नहीं की वैसी सफलता आप देखेंगे तारा की पूजा में। अब कैसे करनी है, क्योंकि नवरात्रे शुरू हो रहे हैं, चैत्र के नवरात्रे, यानी चैत्र, इसका नाम चेतना से पड़ा, चेतना को जागरण करने वाले नवरात्र। अब उसको हम चेतना को जागरण कैसे करेंगे, उसके लिए आपको क्या करना है, तारा यंत्र लेके आना है मार्केट से। ऐसा यंत्र होता है, उसको सफ़ेद कपड़े में आपको तारा यंत्र को स्थापित करना है। लकड़ी की चौकी रख लीजिए, उसमें सफ़ेद वस्त्र बिछा लीजिए, उसमें तारा यंत्र स्थापित कीजिए, दीपक और धूप नौ के नौ दिन जलाइए और तारा माता को मखाने का भोग लगाइए, उनको अति प्रिय है मखाने। उसके बाद आपको क्या करना है, ये मंत्र है ओम एम ओम ह्लीम क्रीम हुम फट। ये दोबारा मंत्र बोल देता हूँ, ओम एम ओम ह्लीम क्रीम हुम फट। इस मंत्र की एक माला जाप या दो माला, तीन माला, जितनी भी आपके अंदर सामर्थ्य और शक्ति है, यानी जितनी देर आप आलती पालती सुखासन में बैठ सकते हैं उतनी आ, माला आप कर सकते हैं और नौ के नौ दिन करनी है। उसके बाद आप देखेंगे कि विद्या में अचानक से विद्या का ज्ञान हो जाएगा, पूरा ब्रह्म आपके लिए विद्या स्वरूप होगा। आप दुनिया को देखने की दृष्टि ही आपकी बदल जाएगी। प्लस सरकारी कार्यों के लिए तो किया ही जाता है, सबसे बड़ी चीज़ है नॉलेज के लिए किया जाता है। अचानक से आपकी नॉलेज की इंद्रियां खुल जाएंगी, आप करिएगा, क्योंकि चैत्र के नवरात्र जैसा मैंने कहा चेतना को जागृत करने के लिए किए जाते हैं। चेतना जुड़ी हुई है पांच इंद्रियों से और छठी इंद्री मन है। तो यानी कि ये जो जितनी भी साधना मैंने बताई है, इससे पहले मैं पांच साधना बता रहा हूँ, बता चुका हूँ और ये छठी साधना बता रहा हूँ। तो ये सारी की सारी आपकी पंच इंद्रिय को भी खोलती है, मन को भी जागृत करती है, साथ ही साथ चेतना को भी जागृत करती है। इसका सीधा संबंध चेतना से है। तो इस कार्यक्रम में मित्रों हमने चर्चा करी और आप किसी स्टूडेंट को भी दे सकते हैं, अपने मित्र को भी ये सुझाव दे सकते हैं कि ये साधना करें। लेकिन इसके कुछ परहेज भी हैं। पहला परहेज क्या है कि आपको क्या करना है कि जब भी ये साधना करेंगे तो चमड़े की वस्तु आपके, आप धारण नहीं करेंगे। अगर आपने चमड़े की वस्तु धारण की तो मान के चलिए कि आपको साइड इफेक्ट होगा, यानी कि आपकी बॉडी में एलर्जी हो सकती है, आपके सर में दर्द हो सकता है, तब आप उस साधना को वहीं के वहीं छोड़ देना है आपको, यानी उस साल आपका वो साधना में कुछ नहीं हो सकता। फिर उसको क्या करना है, अगले साल चैत्र में आप वो साधना दोबारा साध सकते हैं, उससे पहले कुछ नहीं होगा, यानी वो अधूरी हो गई, अब वो कंप्लीट नहीं होगी। ये एक बार में ही सिद्ध वाली साधना है। तो कुल मिला के ये कि सबसे पहला चीज चमड़े की वस्तु नहीं होना चाहिए, ब्रह्मचर्य का आपको पालन करना, लहसुन प्याज से बनी हुई वस्तु को आपको नहीं खाना है, याद रखिएगा। अगर आप ये साधना कर पाएंगे तो विद्या में आपको सफलता, अद्भुत ज्ञान में, लक्ष्य में आपको सफलता होगी, आपकी इंद्रियों में आपका कंट्रोल रहेगा, इंद्रियां आपकी जागृत होंगी और सरकारी कार्य में भी आपको सफलता मिलेगी। आप करके देखिएगा। इस कार्यक्रम में मित्रों बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी।